हेलो, पॉलिटेक्निक के प्रीवियस ईयर question paper में आपका स्वागत है। आज हम 2017 के Chemistry की शुरुआत 15 क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे। मैं Chemistry के जो तीसों क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। एक बात हम कहना चाहते हैं, आप जब भी क्वेश्चन सोल्व करें क्वेश्चन बैंक सोल्व करें, प्रैक्टिस सेट ना करें। तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बात और, अभी तक मेरे चैनल के साथ नहीं जुड़े, चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको 2019 से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे तक का क्वेश्चन बैंक पूरा डिटेल्स एनालिसिस किया जाएगा। तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। मेरा पहला क्वेश्चन है, किस नियम के अनुसार द्रव्य ना तो बनाया जा सकता और ना ही नष्ट किया जा सकता है? तो ये आप दसवां के भी एमसीक्यू क्वेश्चन है। ये जो होता है द्रव्यमान संरक्षण के नियम है। क्या है? द्रव्यमान संरक्षण के नियम। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मेरा दूसरा क्वेश्चन है, एक जो दूसरा क्वेश्चन है, प्राउस्ट ने एक क्यूप्रिक प्राउस्ट एक वैज्ञानिक है, क्यूप्रि, तो क्यूप्रिक कार्बोनेट के दो नमूने पर प्रयोग किया, जिनमें से एक, एक की उत्पत्ति प्राकृतिक से है और दूसरा जो उत्पत्ति है संश्लेषित से। उन्होंने पाया कि इनमें से उपस्थित तत्वों के संगठन नीचे आंकड़े में दिए गए। आंकड़े के हम देखते हैं। आंकड़े में दिया है पहला नमूना है प्राकृतिक नमूना और संश्लेषित नमूना है। कॉपर का परसेंटेज, ये कॉपर का परसेंटेज प्राकृतिक नमूना में ये दिया है, संश्लेषित नमूना ये दिया है। ये O2 का परसेंटेज प्राकृतिक में नाइन पॉइंट सेवन फोर दिया है, इसमें नाइन पॉइंट सेवन दिया है। और कार्बन का परसेंटेज, कार्बन का परसेंटेज प्राकृतिक में दिया है अड़तीस पॉइंट इक्यानवे और संश्लेषित का अड़तीस पॉइंट इक्यानवे। तो क्या हम देखते हैं प्राकृतिक नमूना में और संश्लेषित नमूना में कार्बन और ऑक्सीजन और कार और, और कॉपर का समान है, प्राकृतिक नमूना में भी है, संश्लेषित नमूना में। तो इसमें से हमसे पूछा है क्वेश्चन कि कौन सा नियम इसका समर्थन करता है। तो दोस्तों हम आपको बता देना चाहता है, जो, जो फ्रेंच का एक वैज्ञानिक, जो फ्रेंच के वैज्ञानिक थे जोजोफ प्राउस्ट, क्या नाम थे? जोजोफ प्राउस्ट। जोजोफ प्राउस्ट जो प्राउस्ट थे उन्होंने क्या किया, यौगिक में तत्व के अनुसार सदैव समान अनुपात होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दो का, वो होता है स्थिर अनुपात के नियम। किस चीज़ का होता है? स्थिर अनुपात के नियम। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, इसको आप ध्यान से रख लीजिए। अगला मेरा तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किस नियम के अनुसार यदि दो, अब उसका नियम बोल रहा है, यदि, यदि दो यौगिक संयोग कर कर एक से अधिक यौगिक बनाता है तब एक तत्व का द्रव्यमान जो दूसरे तत्व के स्थिर द्रव्यमान के संयोग करता है तो छोटी पूर्ण संख्या अनुपात के रूप में क्या होता है। इसका ऑप्शन देखिए क्या क्या होता है। ऑप्शन में ऑप्शन है एवोगाड्रो का नियम, तो एवोगाड्रो का नियम है, स्थिर का अनुपात है, गुणित अनुपात है। तो ये तो फ्रेंड्स आपको हम बता देना चाहते हैं, ये जो बत्तीस, जो बत्तीस नंबर जो क्वेश्चन है, ये जो ये, ये जो आपको जो तैंतीस, सॉरी तैंतीस नंबर जो क्वेश्चन है, ये होता है गुणित अनुपात के नियम। क्या चीज़ होता है? गुणित अनुपात के नियम होता है। वो एक माने गुणित अनुपात के में ये नियम बोलता है जिसके पालन कौन करता है? गुणित अनुपात के नियम, राइट। अगले क्वेश्चन दोस्तों, एक बात हम और बोलेंगे, आपको कितना क्वेश्चन सही हो रहा है प्लीज हमें कमेंट में करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, निम्न में कौन सा कथन गुणित अनुपात नियम को व्याख्या करता है? तो चौंतीस जो मेरा क्वेश्चन है, तो इसमें जो पह, पहला दिया है इसमें ऑप्शन हम पढ़ के आपको बता रहा है। अब हमको पूछा गुणित अनुपात के व्याख्या कौन करता है। दोस्तों हम बता देना चाहते हैं आपको जो इसमें जो करता है चौंतीस, जो चौंतीस नंबर के करता है सी करता है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। सी हो जाएगा एक एक्सो एक्स ओ टू दो ऑक्साइड से बनता है, इनमें क्रमशः पचास परसेंट सिक्सटी परसेंट ऑक्सीजन रहता है। एक ग्राम तत्वों के साथ संयोग करने वाली ऑक्सीजन का अनुपात दो अनुपात तीन होता है। तो आप इसको थोड़ा नियम याद कर लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए, और ऑप्शन आपको यही होगा एस एक्सो और एक्सो टू दो ऑक्साइड से बनता है, जिसमें फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट रहता है। आप उसका नियम याद कर लीजिए और इसका एग्जाम एग्जाम्पल। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरा अगला क्वेश्चन है कि एक गैस का सूत्र सी ओ एक्स है तथा इसका वाष्प घनत्व सत्तर दिया है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखिए the formula होता है कि वाष्प, वाष्प घनत्व बराबर होता है सत्तर हमको दिया गया है, तो हमको निकाल देना है यहाँ पर आणविक द्रव्यमान। तो आणविक द्रव्यमान बराबर होता है दो गुने वाष्प घनत्व, यानी दो गुने सत्तर बराबर एक सौ चालीस हो जाएगा। अब हमको निकालना है, सूत्र दिया है सी ओ एक्स, यानी एक्स के मान निकालना है। तो आप जानते हैं कार्बन का प-, कार्बन का परमाणु संख्या छः होता है, परमाणु द्रव्यमान कितना बारह होता है, ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा सोलह। जब इसको जोड़िएगा तो बारह सोलह कितना हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा। अट्ठाईस गुने एक्स, और अट्ठाईस को जब एक सौ चालीस से भाग दीजिएगा तो सात गुने चार लिख सकते हैं, सात से तो आराम से आप काट सकते हैं एक सौ चालीस के, सा-, सात दूनी चौदह, बीस मरता है, फिर चार से काटे, यानी एक्स वाला कितना आ जाएगा फाइव। तो आपको आंसर कौन, कौन हो जाएगा सी नंबर सही हो जाएगा। कौन सा आंसर होगा सही, सी होगा। चलिए छत्तीस नंबर जो मेरा क्वेश्चन है कि एक तत्व के तुल्यांकी भार चार दिया है, इसके क्लोराइड का वाष्प घनत्व उनसठ पॉइंट पच्चीस, तो तत्व की संयोजकता इलेक्ट्रॉनिक संयोजकता क्या होगी। दोस्तों इसमें जो हमको दिया है क्लोराइड का वाष्प घनत्व दिया है, तो हम इसको क्लोराइड का मोलर द्रव्यमान निकालेंगे तो दो से हम गुना कर देंगे क्लोराइड के। दोस्तों आप थोड़ा अति नोट्स भी बनाइएगा, अपना नो-, जो फार्मूला आपको नहीं याद है तो ज़रूर अपना नोट्स में लिखिएगा। तो क्लोराइड का मोलर द्रव्यमान क्या, दो गुने क्लोराइड का वाष्प घनत्व, तो दो गुने यहाँ पर हो जाएगा दो गुने उनसठ पॉइंट पच्चीस, जब गुना कीजिएगा यानी साठ से गुना कर लीजिए, एक घटा दीजिए, यानी कितना एक सौ अठारह पॉइंट पाँच है, कितना है एक सौ अठारह पॉइंट पाँच। तो हम एक यदि हम अगर मान लेते हैं कि M C M C L N, मैंने एम क्या है, देखिए एम प्लस सी मेरा कैलोरी है, तो कैलोरी का जो परमाणु द्रव्यमान होता है कितना पैंतीस पॉइंट फाइव गुने एन बराबर एक सौ अठारह किसके क्लोराइड का मोलर द्रव्यमान के बराबर होता है। तो अब देखिए आगे तो देखिए एम एम पैंतीस पॉइंट फाइव एन बराबर एक सौ अठारह। अब देखिए तुलांकी भार हम एक्स एन मान लेते एम एम क्या एक्स हमको तो दिया गया तुलांकी भार चार दिया है, तो यहाँ पर हम एन माने यानी four N, four N plus पैंतीस पॉइंट फाइव एन बराबर एक सौ, एक सौ अठारह पॉइंट फाइव। तो जब इसको जब यहाँ से एन यानी पैंतीस चार कितना उनचालीस पॉइंट फाइव आ जाएगा। जब इसको एन के मान निकालेगा, जब इसको काटेगा तो तीन मरतबे कट जाएगा। तो मेरा क्या एन के जगह जब हम माने हैं क्या एम सी, एम सी हम माने हैं ना, अगर हम यदि माने एम सी एल एन यानी M C L three formula हो जाएगा, यानी मेरा आंसर क्या हो जाएगा थ्री। यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा आपको थ्री, थ्री ऑप्शन क्या हो जाएगा थ्री सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि किसी कार्बनिक यौगिक का मूलानुपाती सूत्र सी एच टू ओ है, तो इसका घनत्व भी 45 दिया है, तो तत्व का यौगिक आणविक सूत्र क्या होगा। दोस्तों ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, तो आप जरूर इसको सोल्व कीजिएगा, अपने से आता है तो सोल्व कीजिए, वीडियो को पॉज कर कर। देखिए आणविक भार हमको दिया गया है, तो आणविक भार का फार्मूला होता है दो गुने वाष्प का घनत्व, तो दो गुने वाष्प घनत्व हमको 45 दिया है तो यानी कितना 90 हो जाएगा। मूलानुपाती सूत्र हमको क्या दिया है सी एच टू ओ दिया है, तो यहाँ पर कार्बन का परमाणु संख्या छः होता है, परमाणु द्वारा बारह प्लस दो प्लस ऑक्सीजन के अठारह, जब इसको ऐड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा तीस। अब यहाँ पर हमको क्या निकालना है, यौगिक का आणविक सूत्र निकालना, नंबर ऑफ हमको नि-, नंबर निकालना है, एन, एन, एन निकालना है, तो एन होता है, एन होता है आणविक भार बटा मूलानुपाती का सूत्र भार होता है। तो आणविक भार हम नब्बे निकालें और मूलानुपाती कितना होता है C H two H two कितना तीस, जब काटेगा तीस तिया नब्बे यानी थ्री आ गया। यौगिक का आणविक सूत्र क्या हो जाएगा C H two O N, यानी एन के जगह जगह पर सब थ्री रखिएगा तो आपको C two H six O three आ जाएगा। तो जो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा डी सही हो जाएगा, कौन हो जाएगा डी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी घटना टेलीफोन चित्र को दर्शाती है, उत्तरदायी है, तो वो होता है प्रतिदीप्त। कौन सा जो है प्रतिदीप्त। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए उनचालीस नंबर जो क्वेश्चन है कि बार माने छः जो क्या है छः इसको कार्बन का क्या परमाणु संख्या दरमान बारह दिया है, छः या बारह, माने यहाँ परमाणु जो दरमान बारह तेरह चौदह बढ़ रहा है एक एक से, यहाँ पर कल-, जो क्लोरीन का सत्रह होता है, यहाँ पर परमाणु दरमान पैंतीस दिया है, पैंतीस सैंतीस बढ़ रहा है। तो इसमें क्या होता है माने परमाणु दर परमाणु संख्या तो सेम हो रहा है लेकिन उसका परमाणु द्रव्यमान बढ़ रहा है, तो ये जो होता है इसका जो ऑप्शन जो हो जाएगा उनचालीस नंबर का समस्थानिक होता है। क्या होता है समस्थानिक। चलिए अगले क्वेश्चन है।
चौवालीस क्वेश्चन है, चालीस नंबर क्वेश्चन है, किसी परमाणु का रदरफोर्ड परमाणु मॉडल पर एक छोटे और तंत्र के समान होते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन और नाभिक के, के मध्य कु-, कूलम्बिक बल गणितीय रूप से समान होता है। तो इसका जो फॉर्म, जो इसका जो फॉर्म, जो सूत्र हो जाएगा, आपको ये, आपको जो सूत्र याद है G into M one into M one, M one into M two का आ बटा R square, option number C हो जाएगा। गुरुत्वाकर्षण होता है बल जो G into M one into M two बटे आर स्क्वायर के होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए चौथा क्वेश्चन है कि रदरफोर्ड मॉडल व्याख्या क्या नहीं करता है। देखिए रदरफोर्ड जो है वो अपने क्या अस, माने वो बताने में असफल है, परमाणु के इलेक्ट्रॉनिक संरचना में वो असफल है, किसी परमाणु के अस्थायित्व में असफल है, इसलिए मेरा विकल्प सही हो जाएगा सी, ए तथा बी दोनों, माने विकल्प सी सही हो जाएगा। और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये कौन नहीं जानते हैं, ये क्वेश्चन शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, सात होता है, सभी विद्यार्थी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक विलयन का पीएच मान थ्री है, विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन के आयन की सांद्रता क्या होगा। तो दोस्तों इसको जो निकालने के लिए जो आपको जो एक फार्मूला आप थोड़ा बस थोड़ा सा फार्मूला इसको आप लिख लीजिए। जो फार्मूला होता है कि H plus बड़ा दस के पावर माइनस पी एच, तो H plus दस के जो पी एच के मान आपको दिया है थ्री दिया है तो माइनस थ्री मोलर, तो आपको आंसर क्या हो जाएगा दस के दस के पावर माइनस थ्री मोल। तो इसमें देख लीजिएगा दस के power minus three mole, option number A सही हो जाएगा, राइट। अब चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मेरा एक क्वेश्चन को लास्ट होने वाला है दोस्तों। अगर आपको पसंद अच्छा लग रहा है तो आप जरूर अपने दोस्तों को साथ शेयर करें, लाइक जरूर कीजिएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी माइक्रो माइक्रोकॉस्मिक लवण है। माइक्रोकॉस्मिक लवण पूछा है, ये रट लीजिए। रासायनिक जो नाम है N A into N H four H P O four, एक बार लिख देते हैं। देखिए एन ए इंटू में N H four H P O R होता है, यहाँ पर लिखा भी गया है, आप इसको आराम से लिख लीजिए अपना नोट्स बुक में। लास्ट क्वेश्चन है मेरा आज का। लास्ट क्वेश्चन है कि अयस्कों के सांद्रण के लिए फेन प्लावन विधि निम्न में से किसका एक व्यवहारिक अनुप्रयोग है। फेन, फेन जो हमको जो फेन जो प्लावन विधि है इसमें किसका व्यवहारिक, ये होता है अधिशोषण का। किस चीज़ का? अधिशोषण के। दोस्तों आपने देखा हम लोग 2017 के शुरुआत के 15 क्वेश्चन सोल्व किए। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो ज़रूर आप लाइक करें और अपने दोस्त को साथ ज़रूर शेयर करें। अब मेरा इसमें इसके डिस्क्रिप्शन के नीचे व्हाट्सअप लिंक है, कोई भी दिक्कत है आप उस लिंक से आप जो, जो, ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। Thank you for this watching video. Okay, bye bye.